अब वहीं भारत नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार तीनों संदिग्ध आतंकियों को छह दिन तक एटीएस कस्टडी में भेज दिया गया है। संदिग्ध आतंकी मोहम्मद अल्ताफ भट्ट, सैयद गजनफर और नसीर अली से एटीएस पूछताछ करेगी। सूत्रों के मुताबिक संदिग्ध रामनवमी और चुनावों के बीच बड़ी वारदात को अंजाम देने की तैयारी कर रहे थे। संदिग्धों की गिरफ्तारी के बाद राम मंदिर समेत अन्य अहम धार्मिक स्थलों पर भी सतर्कता बढ़ाई दी गई है। जानकारी के मुताबिक सभी नेपाल से उत्तर प्रदेश में दाखिल होकर जम्मू कश्मीर जाने की फिराक में थे।
pakistan का अल्ताफ भट्ट, pakistan का सैयद गजनफर और जम्मू कश्मीर का नासिर अली। आरोप है कि ये तीनों भारत को दहलाने की प्लानिंग में थे। जानकारी के मुताबिक अल्ताफ भट्ट तो आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन से जुड़ा है। उसने कारगिल की जंग के बाद से ही हिजबुल मुजाहिदीन के कैंप में आतंकी ट्रेनिंग ली थी। वहीं नासिर pakistan की खुफिया एजेंसी I S I के इशारे पर काम कर रहा था। तीनों का प्लान था कि नेपाल के रास्ते भारत में घुसकर दहशत फैला सके, लेकिन यूपी एटीएस ने उनके प्लान पर पानी फेर दिया। यूपी एटीएस को आरोपियों के पास से पाकिस्तानी पासपोर्ट, पाकिस्तानी पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस और फ्लाइट की टिकट मिली है। तीनों आरोपियों से फर्जी आधार कार्ड भी बरामद हुए हैं। यूपी एटीएस अब अगले छह दिनों तक तीनों संदिग्धों से उनके pakistan में बैठे आकाओं के बारे में राज उगलवाएगी।
अच्छा, और वो क्या सबूत हैं जिनके आधार पर और या जिनको आधार बनाकर एटीएस अपनी जांच को आगे बढ़ा रही है और किन सबूतों की जांच कर रही है, आइए नजर डालते हैं। सबसे पहली बात, फर्जी आधार कार्ड बनवाने वाले कनेक्शन को खोजेगी। दूसरी बात, भारत में दाखिल होने वाले गुप्त रास्तों के बारे में भी वो जानकारी लेगी। अब देखिए, वहां एल ओ सी के वहां पर तो पूरी तरह से सख्ती कर दी गई है, तो ये नेपाल के रास्ते घुसपैठ कर रहे हैं, तो नेपाल से भारत और जम्मू एंड कश्मीर के रूट की मैपिंग होगी कि ये कहां से घुस रहे हैं, कहां जा रहे हैं और जम्मू के रास्ते फिर से जम्मू कश्मीर में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। I S I Hizbul Mujahideen के संबंधों पर पूछताछ भी चलेगी। जम्मू कश्मीर के नासिर के बैंक खातों की जांच भी होगी। नासिर के मोबाइल का डेटा भी खंगाला जाएगा कि भाई इसके साथ साथ में और कुछ गुर्गे हैं कि नहीं, ओ जी डब्ल्यूज हैं कि नहीं, कुछ हाइब्रिड टेररिस्ट हैं कि नहीं जो जम्मू कश्मीर में इस वक्त छुपे बैठे हैं।
हिजबुल मुजाहिदीन कैंप की ट्रेनिंग के बारे में भी जाना जाएगा कि अब इन्होंने इनका ट्रेनिंग कैंप कहां बचाया है, पी ओ के में ही कहीं पर है, कोई नई जगह है या फिर किसी और जगह पर ट्रेनिंग कर कर ये पूरा घुमा हुआ रास्ता लेकर के nepal जाकर के nepal से भारत के अंदर आने की कोशिश कर रहे हैं। इन तीनों संदिग्धों के नाम मोहम्मद अल्ताफ भट्ट, सैयद गजनफर और नासिर अली हैं। बताया गया है कि मोहम्मद अल्ताफ भट्ट और सैयद गजनफर pakistan के नागरिक हैं, ये पाकिस्तानी सिटीजन हैं। भारत के अंदर घुसपैठ कर कर यहां आतंक मचाने की इनकी साजिश थी। और नासिर अली जम्मू कश्मीर का रहने वाला है। जानकारी के मुताबिक अल्ताफ भट्ट ने कारगिल की जंग के बाद ही हिजबुल मुजाहिदीन के कैंप में आतंकी ट्रेनिंग ले ली थी और नासिर pakistan की खुफिया एजेंसी I S I के इशारे पर काम कर रहा था। तो ये इनकी तस्वीरें हैं। ये तीन लोग हैं जिनको जिनको अब अरेस्ट कर लिया गया है। ए टी एस छह दिन तक अब इनसे पूछताछ करेगी। ये तीनों हैं अल्ताफ भट्ट, सैयद गजनफर और नासिर अली। अल्ताफ भट्ट और सैयद गजनफर, ये सैयद गजनफर है और इससे पहले हमने आपको ये नासिर अली है जो जम्मू कश्मीर का रहने वाला है और ये सैयद गजनफर है। सैयद गजनफर और अल्ताफ भट्ट दोनों पाकिस्तानी मूल के हैं और पाकिस्तानी हैं।